अगर तेरह हज़ार के अंदर तुम्हें बेस्ट 5G डिवाइस या चाहिए है या ऐसा कोई स्मार्टफोन चाहिए जो तेरह हज़ार के अंदर आए और उसमें तुम्हें अच्छी खासी डिसेंट सी फोटोग्राफी कर पाओ, हल्की फुल्की तुम्हें गेमिंग कर सको और साथ ही साथ वहाँ पर तुम्हें देखने को मिले एक नेक्स्ट लेवल की परफॉर्मेंस। ये सब ये सब तो बेसिक फीचर होते हैं स्मार्टफोन के, लेकिन एक यहाँ पर ऐसी तुम्हें मान लो एक फ़ोन दे दी जाए जिसे तुम्हें दिन में सिर्फ एक ही बार चार्ज करना है, एक बार चार्ज करोगे डेढ़ दिन तक, डेढ़ दिन तक तुम्हारा बड़े आराम से निकाल जाएगा वो, मतलब चलाते रहो भाई, जो मर्जी करना है करते रहो उसके साथ। तो आज की इस वीडियो में ऐसे पांच स्मार्टफोन आपको बताने वाला हूँ जो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप लेना चाहो तेरह हज़ार के बजट के अंदर तो आप ले सकते हो। सारे स्मार्टफोन 5G रहने वाले हैं और एक से बढ़कर एक हैं। तो नंबर फाइव से हमेशा की तरह स्टार्ट करेंगे वीडियो को बिना किसी ज़्यादा टाइम लिए हुए। तो आज हमने MediaTek Dimensity six one zero zero plus वाले Realme Narzo 60X को रखा है, जो कि एक पावरफुल गेमिंग स्मार्टफोन बन सकता है। अगर आप गेमिंग करना चाहते हो तो आप इसके डेफिनेटली जा सकते हो। एंड्रॉइड वर्जन थर्टीन के साथ आता है और MediaTek का Dimensity six one zero zero plus का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। छः जी बी की इसकी रैम है, जो सिक्स पॉइंट सेवन टू इंचज़ की I P L L C D ने दे रखी है ना, उसके ऊपर वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी ये लोग देते हैं। अब जो कैमरा की मैं बात करूंगा तो देखो जो इसका कैमरा सेटअप है वो एक डुअल कैमरा का है। इसके अंदर दो कैमरे हैं, एक तो पचास मेगापिक्सल का वाइड एंगल है और एक दो मेगापिक्सल का डेप्थ है। अब जो फ्रंट कैमरा इन्होंने दे रखा है ना भाई, वो भी काफ़ी तगड़े लेवल का है। फ्रंट कैमरा इन्होंने जो दे रखा है वो फ्रंट कैमरा इन्होंने दे रखा है एक तो जैसे कि आठ मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस है एक्चुअली में वो, तो फोटो जो आती है काफ़ी वाइड आती हैं, सही आती हैं, और फुल एच डी में तुम वहाँ से वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो मज़ा आ जाएगा। बाकी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, थर्टी थ्री वाट की सुपर बी ओ सी चार्जिंग है, दिन में एक बार चार्ज करोगे बड़े आराम से निकाल जाएंगे। अभी इसकी करंटली प्राइस तुम्हें बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये देखने को मिल जाएगी अमेजोन के ऊपर, अगर तुम इसके six plus one twenty eight G वाले वेरिएंट को परचेज करते हो तो। नंबर फोर पे है, नंबर फोर पे हमने रखा है उन लोगों के लिए जिनको एक पावरफुल स्मार्टफोन चाहिए, पावरफुल परफॉर्मेंस के साथ, लेकिन वहां पर तुम्हें एक तगड़ी बैटरी लाइफ देखने को मिल जाए, मतलब कि एक बार चार्ज करो और देर से दो दिन चलाओ। तो हमने यहाँ रखा है एक non Chinese smartphone brand Samsung, Samsung Galaxy M fourteen five G. देखो वैसे तो ये स्मार्टफोन जो है सैमसंग एक्सिनोस वन थ्री थ्री जीरो के ऊपर रन करता है और फोर जी बी ऑफ रैम ही ऑफर करेगा। सिक्स पॉइंट सिक्स इंचज़ की जो P L S L C D यहाँ पर देखने को मिलेगी काफ़ी सही है और नब्बे हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट आपको देती है। बाकी इसके कैमरा की बात करूँ तो कैमरा साइड में यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जहाँ पर देखो पचास मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल है जो टेन एक्स तक डिजिटल जूम के साथ आता है, दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है, दो ही मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है, एलईडी फ्लैश के साथ आता है, ऑब्वियस सी बात है, और तेरह मेगापिक्सल का फ्रंट में दे रखा है। तो तुम सेल्फी लो, वहाँ से ब्लॉगिंग करो या फिर तुम लोग वीडियो कॉल कर लो, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं रहने वाली। बाकी जो बैटरी है वो है छः हज़ार एम एच की, क्योंकि वहाँ पर पच्चीस वाट की फास्ट चार्जिंग इन लोगों ने दे रखी है। अब देखो एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज ये लोग देते हैं, जिसे तुम एक टी बी तक बढ़ा सकते हो। बाकी करंटली इसकी प्राइस तुम्हें बारह बारह हज़ार चार सौ नब्बे रुपये में देखने को मिल जाएगी। बैटरी लाइफ काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है इसकी और फोटोग्राफी के मामले में भी कहीं पीछे नहीं हटता। अगर तुम लोग प्योर फोटोग्राफी करना चाहते हो तो तुम यहाँ पर स्मार्टफोन के साथ कर सकते हो और परफॉर्मेंस एज पर प्राइस काफ़ी तगड़ी इन्होंने दे रखी है।
थोड़ा सा आपको फ़ोन हैवी लग सकता है और हाँ आईफोन वाली फील देगा तुम्हें, चार्जर अलग से खरीदना पड़ेगा, बॉक्स में तो नहीं आने वाला कतई। नंबर थर्ड पर जो स्मार्टफोन है वो तहलका मचाने वाला है, क्योंकि वो इन्फिनिक्स की तरफ से है और वो है एकदम गर्मा गर्म स्मार्टफोन Infinix Hot thirty five G। Design इसका काफ़ी तगड़ा है, लुक वाइज फ़ोन जो है काफ़ी सही लगता है, काफ़ी अच्छे फीचर्स दे रखे हैं, परफॉर्मेंस भी ओवरऑल काफ़ी ठीक निकाल के दे देता है आपको। मीडियाटेक डायमेंसिटी सिक्स जीरो टू जीरो है जो एट जी बी ऑफ रैम के साथ आता है, जो सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचज़ की I P S L C D display है ना इसकी, वो तुम्हें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है, एकदम स्मूथ चलती है मक्खन। और जो डुअल कैमरा सेटअप दे रखा है वही नेक्स्ट लेवल का है। क्वाड एलईडी फ्लैश है, पचास मेगापिक्सल का इसका प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा और जो फ्रंट है वहाँ पर आठ मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा जो कि एक डुअल एलईडी के साथ आता है। बैटरी इसकी भी अठारह वाट की चार्जिंग को सपोर्ट करती है, लेकिन बैटरी जो इसकी नेक्स्ट लेवल है भाई, छः हज़ार एम एच की बैटरी दे रखी है, वन ट्वेंटी एट की जीबी की इंटरनल स्टोरेज है, एक टीबी तक एक्सपेंडेबल है। लेकिन यहाँ पर तुम्हें एक और खास बात देखने को मिलेगी कि यहाँ पर तुम्हें डस्ट रेजिस्टेंट और वाटर रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा स्मार्टफोन के अंदर। अब इसके तुम आठ और एक सौ अट्ठाईस जी वाले वेरिएंट पर जाओगे तो तुम्हें बारह हज़ार नौ सौ छियालीस रुपये का पड़ेगा, और अगर चार एक सौ अट्ठाईस पे जाओगे तो वो तुम्हें ग्यारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये पड़ेगा। तो तुम अपनी नीड और यूजेज के अकॉर्डिंग उसे जो है परचेज कर सकते हो। लुक वाइज स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा लगता है, चलाने में भी काफ़ी हल्का फुल्का है, मतलब ईजिली इसे हैंडल कर सकते हैं। नंबर सेकंड पे हमने रखा है भाई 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 रखा है मोटोरोला की तरफ से मोटोरोला जी फिफ्टी फोर। इसका प्राइस तुम्हें थोड़ा सा हैवी देखने को मिल सकता है, लेकिन तुम अपने ऑफर वगैरह लगाओगे तो ये सस्ता हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर मैं देखने को मिलता है MediaTek Dimensity seven zero two zero, eight G B of RAM के साथ है, P I I P S की एल सी डी डिस्प्ले है, सिक्स पॉइंट फाइव इंच की है और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देगी। बाकी जो कैमरा यहाँ पर दे रखा है भाई, ये उन लोगों के लिए स्मार्टफोन है जिन लोगों को फोटोग्राफी करनी है, वीडियोग्राफी करते हैं, सिनेमेटोग्राफी करते हैं, स्मार्टफोन की तरह फिल्में बनाते हैं, कंटेंट क्रिएशन करते हैं और स्मार्टफोन की तरह कर सकते हैं। तो वो स्मार्टफोन के अंदर जो कैमरा उनको चाहिए वो यहाँ तुम्हें देखने को मिलेगा। भाई यहाँ पर तुम्हें दो कैमरा दे रखे हैं जो इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी तगड़े हैं। पचास मेगापिक्सल का कैमरा है जो एट एक्स के डिजिटल जूम के साथ आता है, वाइड एंगल प्राइमरी कैमरा है, और जो सेकेंडरी है वो एक आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल दे रखा है, एलईडी फ्लैश के साथ आता है। फ्रंट कैमरा भी काफ़ी सही दे रखा है, हमने सोलह मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस फ्रंट में भी लगा के रखा है। बाकी छः हज़ार एम एच की बैटरी है जो थर्टी वाट की टर्बो चार्जिंग के साथ आती है, तो मतलब एक बार चार्ज करो और पूरा दिन बड़े आराम से निकलेगा तुम्हारा। वन ट्वेंटी एट जीबी की इंटरनल स्टोरेज है तो जो एक टीबी तक एक्सपेंडेबल है, smartphone dust resistant water resistant के साथ देखने को मिलेगा। इसका जो हाई एंड वेरिएंट है ना, जो बारह एक्स दो टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला है वो सतारह हज़ार का है, एक वेरिएंट आठ एक सौ अट्ठाईस है वो पंद्रह हज़ार का है। तो तुम अपनी नीड और यूजेज के अकॉर्डिंग जो है जो वेरिएंट चाहिए सिलेक्ट करके उसकी प्राइस चेक कर सकते हो। वैसे ऑफर वगैरह लगाओगे तो सस्ते में आएगा, पुराना स्मार्टफोन एक्सचेंज करोगे तो तुम्हें डेफिनेटली तेरह हज़ार के अंदर स्मार्टफोन मिल जाएगा। बाकी इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा सही है, स्टीरियो स्पीकर्स इन्होंने दे रखे हैं, कैमरास काफ़ी सही काम करते हैं, बैटरी लाइफ तो वही नेक्स्ट लेवल की तुम्हें सुनने में पता लग गया होगा। लेकिन चार्जिंग स्पीड थोड़ी सी इनकी स्लो सी है, मतलब इतना अच्छी फील नहीं देती, जल्दी चार्ज नहीं होता स्मार्टफोन, तो टाइम लेता है, बट ओवरऑल ठीक ही है। और जो सॉफ्टवेयर का अपग्रेड जो है वो इन्होंने कहा है कि हम सिर्फ एक ही देंगे, उसके बाद हम इसे कोई सॉफ्टवेयर अपग्रेड नहीं देंगे। तो मुझे थोड़ी सी ये बुरी लगी यार, सॉफ्टवेयर अपग्रेड तो देने चाहिए तुम्हें कम से कम दो से तीन साल के तो दो भाई।
अब नंबर वन पे जो स्मार्टफोन है वो है पोको एक्स सिक्स का छोटा भाई Poco X five five G smartphone. ये कंप्लीट पैकेज स्मार्टफोन है, इसके अंदर तुम्हें सब कुछ देखने को मिल जाएगा, परफॉर्मेंस से लेकर के कैमरा और बैटरी तक। देखो इसके अंदर तुम्हें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर दे रखा है जो छह जीबी ऑफ रैम के साथ आता है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले दे रखी है 6.67 इंचेस की, गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन भी देती है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देती है। और जो कैमरा सेटअप है वो ट्रिपल कैमरा सेटअप दे रखा है उन्होंने बैक के अंदर। तुम्हें देखो यहाँ पर 48 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा, टेन एक्स का डिजिटल जूम देगा, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है। तो मैक्रो फोटोग्राफी तुम करना चाहो बड़े आसानी से कर सकते हो। डुअल एलईडी फ्लैश है, फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। फ्रंट में भी तेरह मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस उन्होंने लगा रखा है, काफ़ी तगड़ी फोटोज खींच के तुम्हें देगा। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है जो थर्टी थ्री वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ आती है। बाकी एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज है जो एक टीबी तक एक्सपेंडेबल है। डस्ट रेजिस्टेंट वाटर रेजिस्टेंट के साथ स्मार्टफोन आता है। करंटली इसकी प्राइसिंग चौदह हज़ार रुपये से एक रुपये कम है, यानी तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसके छः जीबी और एक सौ अट्ठाईस जीबी वेरिएंट की पर सेल में। और अगर कार्ड वगैरह तुम्हारे पास पड़े हुए हैं तो तुमने यूज़ करते हो by next level price drop हो जाएगा इसका, तुम्हें मिल जाएगा बारह हज़ार तेरह हज़ार के अंदर स्मार्टफोन, और फिर तुम इसे परचेज कर सकते हो बड़े ही ज़्यादा आराम से। ये स्मार्टफोन जो है ना एक वैल्यू फॉर मनी परचेज रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर तुम्हें एक लाइट वेट और थिन सी डिस्प्ले देखने को मिलती है, मतलब कि पूरा स्मार्टफोन काफ़ी लाइट वेट है, थिन सा है, डिस्प्ले काफ़ी तगड़ी है इसकी, काफ़ी प्यारी है, और जो सेल्फी कैमराज है वो काफ़ी सही से काम करते हैं दिन लाइट में। बैटरी लाइफ काफ़ी डिसेंट सी है। स्टीरियो स्पीकर्स नहीं देखने को मिलेंगे। प्राइमरी कैमरा तुम्हें थोड़ा सा ऐसे बुरा लग सकता है, पर सही काम कर जाता है डे लाइट में, वो भी अच्छी है दिन में। और चिपसेट थोड़ा सा और अच्छा हो सकता था, लेकिन जो है ये काफ़ी सही है, क्योंकि अभी इसका अदर वेरिएंट जो है पोको एक्स सिक्स भी आ चुका है। अगर तुम्हारा बजट ज़्यादा हो तो तुम उसके साथ भी जा सकते हो, लेकिन अगर तेरह से बारह हज़ार का बजट है तो इन पाँच स्मार्टफोन्स में से तुम किसी को भी कंसीडर आउट कर सकते हो, क्योंकि सारे के सारे स्मार्टफोन्स काफ़ी सही तरीके से काम करते हैं।